Software engineering में आज का हमारा टॉपिक है what is coupling and cohesion. सबसे पहले coupling क्या होता है इसके बारे में हम बात करेंगे, उसके बाद हम cohesion भी आपको बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Coupling बोलते किसको हैं? We represent coupling in top level design. ये जो coupling होता है ना, इसको टॉप लेवल डिज़ाइन रिप्रेजेंट करता है। टॉप लेवल डिज़ाइन का मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि एक सॉफ्टवेयर को अलग-अलग मॉड्यूल में ब्रेक करना ही टॉप लेवल डिज़ाइन कहलाता है। And it's describes the interdependency and interaction between the module of a software. आपको भी पता है ये जो coupling होता है ये क्या बताता है, किसी भी सॉफ्टवेयर में जो भी अलग-अलग मॉड्यूल होते हैं वो कैसे एक दूसरे से इंटरडिपेंड और इंटरेक्ट करते हैं, वही डिफाइन करता है कौन, coupling. एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं अगर फिगर बनाऊँ, मान के चलो कि ये कंप्यूटर के लिए हम सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, कैलकुलेटर नाम का हम सॉफ्टवेयर बना रहे हैं इस कंप्यूटर के लिए। तो एक मॉड्यूल हो गया एडिशन का, एक हो गया सब्ट्रैक्शन का। तो ये दोनों मॉड्यूल कैसे एक दूसरे से इंटर रिलेट कर रहे हैं, कैसे इंटर डिपेंड है एक दूसरे से, वही डिफाइन करता है coupling, ठीक है। And coupling should be low for better software design. Coupling हमेशा लो होना चाहिए सॉफ्टवेयर डिज़ाइन अगर आपको अच्छे तरीके से करनी है तब। इसका मतलब क्यों लो होना चाहिए? लो इसलिए होना चाहिए कि एक ही सॉफ्टवेयर में अलग-अलग मॉड्यूल है, एक है एडिशन एक है सब्ट्रैक्शन। अगर coupling लो नहीं रहेगा इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे के ऊपर पूरी तरह से डिपेंड रहेंगे, तो कुछ भी चेंजेस अगर हम इसमें करेंगे तो वो इसमें भी हो जाएगा, जो कि होना नहीं चाहिए। इसीलिए कहते हैं कि coupling लो होना चाहिए, मतलब डिपेंडेंसी होना चाहिए लेकिन बहुत कम होना चाहिए, ना के बराबर होना चाहिए। तो यही होता है हमारा coupling, और जितना कम coupling रहेगा उतना ही अच्छा सॉफ्टवेयर डिज़ाइन होगा, और सॉफ्टवेयर अच्छा डिज़ाइन होगा मतलब सॉफ्टवेयर अच्छा काम करेगा। अब हम आपको बताते हैं कि coupling बहुत टाइप का होता है, ठीक है। पहला होता है कंटेंट coupling. कंटेंट coupling सबसे ख़राब coupling होता है, जिसको आप बैड coupling भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हाई होता है। Coupling जितना ज़्यादा हाई होगा, सॉफ्टवेयर में जो भी अलग-अलग मॉड्यूल होता है वो उतना एक दूसरे का ऊपर डिपेंड हो जाएगा, और ये अच्छी बात नहीं है, ठीक है। इसीलिए बोला जाता है कि ये जो कंटेंट coupling है ये कम होना चाहिए, लेकिन ये हाई होता है, इसीलिए इसको बोलते हैं बैड coupling. सेकंड हो गया हमारा कॉमन coupling. ये क्या होता है, जब समान ग्लोबल डेटा दो मॉड्यूल से शेयर किया जाता है, अगर हम ग्लोबल डेटा में चेंजेस करें तो दोनों मॉड्यूल में चेंजेस आएंगे, इसीलिए कॉमन coupling को हम ग्लोबल coupling भी कहते हैं, ठीक है। अभी हो गया हमारा थर्ड एक्सटर्नल coupling. ये क्या होता है, जिस coupling में एक्सटर्नल डेटा फॉर्मेट और कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल को दो मॉड्यूल के बीच में शेयर किया जाता है उसी को बोलते हैं एक्सटर्नल coupling, ठीक है। दो मॉड्यूल के बीच में एक्सटर्नली शेयर किया जाता है एक्सटर्नल coupling.
फोर्थ हो गया हमारा कंट्रोल coupling. कंट्रोल coupling क्या होता है? जिस coupling में एक मॉड्यूल दूसरे मॉड्यूल के फ्लो को कंट्रोल करता है उसी को बोलते हैं कंट्रोल coupling. जैसे मान लीजिए ये एक मॉड्यूल है, ये वाला मॉड्यूल इस मॉड्यूल के डेटा फ्लो को कंट्रोल कर रहा है तो उसी को बोलेंगे कंट्रोल coupling. और कंट्रोल coupling में यही होता है। और जितना भी coupling होगा सब में एक से ज़्यादा मॉड्यूल होंगे, ठीक है। सॉफ्टवेयर तो एक ही होगा, पर आपको ही पता है अगर हम सॉफ्टवेयर को अलग-अलग मॉड्यूल में ब्रेक करते हैं तो समझना आसान होता है सॉफ्टवेयर को। मैंने आपको एस डी एल सी में बताया था, ठीक है। तो coupling मतलब एक से ज़्यादा मॉड्यूल होंगे सिंगल सॉफ्टवेयर का। अभी आता है हमारा स्टाम्प coupling. ये क्या होता है? जिस coupling में बहुत सारे मॉड्यूल्स समान प्रकार का डेटा स्ट्रक्चर शेयर करते हैं उसको हम स्टाम्प coupling कहते हैं, ठीक है। मान लो एक ही सॉफ्टवेयर का ये अलग-अलग मॉड्यूल है, अगर ये इन दोनों में भी कुछ ऐसा फंक्शनैलिटी होगा जो कि सेम होगा, अगर ये सेम फंक्शनैलिटी को आपस में शेयर करेंगे तो वो स्टाम्प coupling कहलाएगा। फिर नंबर सिक्स हो गया हमारा डेटा coupling. इसका मतलब जिस coupling में दो मॉड्यूल्स के बीच डेटा पास किया जाता है उसको बोलते हैं डेटा coupling. तो डेटा coupling सबसे अच्छा coupling होता है क्योंकि ये लो होता है, और coupling जितना ज़्यादा लो होगा उसका मतलब सॉफ्टवेयर में जो अलग-अलग मॉड्यूल है वो कैसे आपस में एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं इंटरडिपेंडेंटली, यही डिफाइन करता है हमारा coupling. और coupling लो मतलब बेटर सॉफ्टवेयर डिज़ाइन, सॉफ्टवेयर का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहेगा। अब चलिए cohesion भी देख लेते हैं, cohesion क्या होता है। Cohesion की अगर हम बात करें तो cohesion represent detail design. Cohesion जो है डिटेल डिज़ाइन को रिप्रेजेंट करता है। तो डिटेल डिज़ाइन का मतलब यहाँ पे क्या होता है कि एक ही मॉड्यूल के अंदर जो भी एलिमेंट होते हैं, छोटे-छोटे एलिमेंट, वो कैसे एक दूसरे से रिलेट करते हैं वही रिप्रेजेंट करता है डिटेल डिज़ाइन, ठीक है। And it describes how the elements in a particular module are closely related to each other and it should be high for better software design. Cohesion जो है हाई होना चाहिए अगर आपको एक बढ़िया सॉफ्टवेयर डिज़ाइन करना है तब। और cohesion डिटेल डिज़ाइन को रिप्रेजेंट करता है। और मैंने बोला डिटेल डिज़ाइन क्या बताता है कि कैसे किसी भी सॉफ्टवेयर का पर्टिकुलर जो मॉड्यूल होता है, एक मॉड्यूल के अंदर भी बहुत सारे छोटे-छोटे एलिमेंट होते हैं, तो वो छोटे-छोटे एलिमेंट जो एक ही मॉड्यूल के अंदर होते हैं वो कैसे एक दूसरे से क्लोजली रिलेटेड होते हैं वही डिफाइन करता है cohesion. अगर यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए हम बोले, मान लो ये कोई सॉफ्टवेयर हम बना रहे हैं कंप्यूटर के लिए, कैलकुलेटर ही बना रहे, एक ही एडिशन का मॉड्यूल एक ही सब्ट्रैक्शन का, तो इस एडिशन वाले मॉड्यूल के अंदर भी बहुत सारे छोटे-छोटे एलिमेंट होंगे, जैसे ए बी सी, ये छोटे छोटे एलिमेंट है। मानो ये तीनों छोटे छोटे एलिमेंट वेरिएबल है, अगर तीनों के लिए नंबर इनपुट करेंगे हम तो वो तीनों ऐड होगा। क्यों? क्योंकि वो ऐड मॉड्यूल का पार्ट है, तो एक दूसरे से क्लोजली रिलेट कर रहा है ये मॉड्यूल तीनों, इसीलिए तो ये तीनों ऐड हो जा रहा है। तो वही डिफाइन करता है Cohesion. और Cohesion हाई होना चाहिए, ठीक है, तभी जाके आपका ये छोटा-छोटा एलिमेंट है एक दूसरे से रिलेट कर पाएगा, ठीक है, और सॉफ्टवेयर बढ़िया से डिज़ाइन होगा। अब हम बात करते हैं Cohesion के टाइप के बारे में कि कितने टाइप्स का Cohesion होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, तो ये जो भी Cohesion का आप टाइप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये सभी डिटेल डिज़ाइन को फॉलो करते हैं। डिटेल डिज़ाइन मतलब कोई भी सॉफ्टवेयर में अलग-अलग मॉड्यूल होते हैं, तो अलग-अलग मॉड्यूल को डिज़ाइन करने के लिए किस तरह का डेटा स्ट्रक्चर और अलग-अलग एल्गोरिदम यूज़ किया जा रहा, वही होता है डिटेल डिज़ाइन। जैसे एडिशन वाले मॉड्यूल को डिज़ाइन करने के लिए, इम्प्लीमेंट करने के लिए कुछ अलग एल्गोरिदम यूज़ होगा, सब्ट्रैक्शन के लिए कुछ अलग एल्गोरिदम हम यूज़ करेंगे, ठीक है, डेटा स्ट्रक्चर का। तो ये सभी उसी को फॉलो करते हैं। फंक्शनल Cohesion हमारा सबसे बेटर होता है Cohesion में, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा हाई होता है, ठीक है। और इसका मतलब क्या होता है, हाई होता है तो इसमें मॉड्यूल का सभी एलिमेंट एक ही फंक्शन को परफॉर्म करते हैं। जैसे एक मॉड्यूल में ये तीन एलिमेंट हो गया, अगर ये तीनों वेरिएबल के लिए, तीनों छोटे-छोटे एलिमेंट के लिए हम नंबर इनपुट कर दें टेन ट्वेंटी थर्टी, तो ये तीनों नंबर एक ही काम करेंगे ऐड होने का, ठीक है। ये हो गया फंक्शनल Cohesion. सेकंड हो गया सीक्वेंशियल Cohesion. इसका मतलब क्या हुआ, जब किसी मॉड्यूल के एलिमेंट एक साथ ग्रुप में होते हैं और एक एलिमेंट का आउटपुट दूसरे एलिमेंट के लिए इनपुट की तरह काम करता है, उसी को बोलते हैं सीक्वेंशियल Cohesion, ठीक है। थर्ड होता है कम्युनिकेशनल Cohesion, ठीक है, इसमें कम्युनिकेट करता है एक मॉड्यूल का एलिमेंट दूसरा मॉड्यूल के नहीं, एक ही मॉड्यूल का एक एलिमेंट दूसरे मॉड्यूल के साथ कम्युनिकेट करने का काम करता है। फिर हो गया हमारा फोर्थ नंबर पे प्रोसीजरल Cohesion, फिर फिफ्थ हो गया टेम्पोरल Cohesion, सिक्स्थ नंबर पे आ गया हमारा लॉजिकल Cohesion। लॉजिकल Cohesion को थोड़ा सा आप समझ लीजिए। किसी मॉड्यूल में लॉजिकल Cohesion तभी होता है जब किसी मॉड्यूल के एलिमेंट के बीच में लॉजिकल संबंध होता है, ठीक है, और मॉड्यूल एक ही लॉजिकल क्लास में रखे गए फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं, उसी को बोलते हैं लॉजिकल Cohesion, ठीक है। एक ही मॉड्यूल के अंदर अलग-अलग एलिमेंट है और एक ही तरह के लॉजिकल फंक्शन को ये परफॉर्म कर रहे हैं, वो हो गया लॉजिकल Cohesion, ठीक है। कोइंसिडेंटल Cohesion ये सबसे ज़्यादा लो होता है, ठीक है, इसीलिए ये सबसे ख़राब Cohesion का टाइप है। इसका मतलब क्या होता है, इसमें जो भी एक ही मॉड्यूल का अलग-अलग एलिमेंट होता है वो आपस में ही रिलेट नहीं करता, वो आपस में ही एक दूसरे का साथ क्लोज नहीं होता है, वही होता है कोइंसिडेंट Cohesion। जैसे मॉड्यूल का नाम है प्लस। अगर हम ये तीन नंबर तीनों एलिमेंट के लिए इनपुट कर रहे हैं तो ये तीनों अगर ऐड नहीं होंगे तो हमारा काम नहीं होगा। और ऐसा तभी होता है जब को इंसिडेंटल Cohesion में हम काम करते हैं, और इसमें सॉफ्टवेयर अच्छा डिज़ाइन नहीं होता है क्योंकि ये लो होता है। तो ये हो गया हमारा Cohesion. थोड़ा सा समराइज कर देते हैं। Coupling हमेशा लो होना चाहिए, ठीक है, और Cohesion हाई होना चाहिए। Coupling में क्या होता है कि एक ही मॉड्यूल का बात होता है। सॉफ्टवेयर, एक सॉफ्टवेयर को जब हम बनाते हैं तो अलग-अलग मॉड्यूल में उसको हम ब्रेक करते हैं, ठीक है। और Cohesion क्या बोलता है कि एक सॉफ्टवेयर जब बनाते हैं तो अलग-अलग मॉड्यूल में हम उसको ब्रेक करते हैं, तो अलग-अलग मॉड्यूल में भी जो छोटे-छोटे एलिमेंट होते हैं वो कैसे एक दूसरे से इंटर रिलेट कर रहे हैं वो बताता है Cohesion. जबकि coupling बोलता है कि ये मॉड्यूल और ये मॉड्यूल कैसे एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है, वो coupling बताता है। तो ये बेसिक डिफरेंस था दोनों में। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।